फूटा घड़ा, बहुत समय पहले की बात है, रामपुर गाउं में एक किसान रहता था, वह रोज भोर में उठकर दूर ज़र्नों से स्वच पानी लेने जाया करता था, इस काम के लिए वह अपने साथ दो बड़े घड़े ले जाता था, जिन्हें वो दंदे में बांध कर दोनों और लक्का लेता था, उनमें से एक घड़ा कहीं से फूटा हुआ था, और दूसरा एक दम सही था इस वज़े से रोज घड़ पहुंचते पहुंचते किसान के पास देर घड़ा पानी ही बच पाता था, ऐसा दो सालों से चल रहा था, सही घड़े को इस बात का घमन था कि वो पूरा का पूरा पानी घड़ पहुंचाता है और उसके अंदर कोई कमी नहीं है, वही दूसरी तरफ फूटा घड़ा इस बात से शर्मिंदा रहता था कि वो आधा पानी ही घड़ तक पनुचा पाता है और किसान की मेहनत बेकार चली जाती है, फूटा घड़ा ये सब सोच कर बहुत परिशान रहने लगा और एक दिन उससे रहा नहीं गया, उसने किसान से कहा, मैं खुद पर शर्मिंदा हूँ और आप से ख्शमा मांगना चाहता हूँ किसान ने पूछा, तुम किस बात से शर्मिंदा हो, शायद आप नहीं जानते पर मैं एक जगल से फूटा हुआ हूँ, और पिछले दो सालों से मुझे जितना पानी घर पहुँचाना चाहिए था, बस उसका आधा ही पहुँचा पाया हूँ, मेरे अंदर ये बहुत कमी है, और इस वजह से आपकी मेहनत बरवाद होती रही है, फूटे घरे ने दुखी होते हुए कहा, किसान को घरे की बात सुनकर थोड़ा दुख हुआ और वह बोला, कोई बात नहीं, मैं चाहता हूँ कि आज लोटते वक्त तुम रास्ते में पढ़ने वाले सुन्दर फ पहुचते फिर उसके अंदर से आधा पानी गिर चुका था, वो मायूस हो गया और किसान से एक शमा मांगने लगा, किसान बोला, शायद तुमने ध्यान नहीं दिया पूरे रास्ते में जितने भी फूल थे वो बस तुम्हारी तरफ ही थे, सही घरे की तरफ एक भी फूल नहीं था, ऐसा इसलिए क्योंकि मैं हमेशा से तुम्हारे अंदर की कमी को जानता था और मैंने उसका लाव उठाया, मैंने तुम्हारे तरफ वाले रास्ते पर रंग बिरंगी फूलों के बीच वो दिये थे, तुम रोज थोड़ा थोड़ा करके उन्हें सीचते रहे और पूरे रास्ते को इतना खूबसूरत बना दिया, आज तुम्हारी वज़े से ही मैं इन फूलों को भगवान को अर्पित कर पाता हूँ और अपना घर सुन्दर बना पाता हूँ, तुम ही सोचो अगर तुम जैसे हो वैसे नहीं होते तो भला क्या मैं ये सब कुछ कर पाता कहानी की शेक, दोस्तों हम सभी के अंदर कोई ना कोई कमी होती है, पर यही कमिया हमें अनोखा बनाती है, उस किसान की तरह हमें भी हर किसी को गो जैसा है वैसे ही स्वीकारना चाहिए और उसकी अच्छाई की तरफ ध्यान देना चाहिए, और जब हम ऐसा करेंगे तब अच्छे घड़े से मुह्यवान हो